सरकारी बैंकों का निजी करण और बैंक यूनियन्स इसके विरोध में हम लोग जन कल्यान के लिए सोच रहे हैं कि जो हमारे पास लोग पहुच नहीं मतलब पहुच पाते हैं वो प्राविट सेक्टर बैंक में नहीं पहुच पाए कि नीटी आयोग ने यूको बैंक, बैंक अप महरास्टरा, पंजाब और सिंध बैंक को बेचने का प्रस्ताव दिया है दोस्तो आईडी वियाई बिक गया, दो सरकारी बैंक और बिक जाएंगे देश भर में अपनी मांगो को लेकर पहले किसान प्रेदर्शन कर रहे थे इसके बाद जॉब मांग रहे स्टूडेंट भी सोशल मीडिया पर हैश्टेक का इस्तेमाल कर सरकार से रोजगार की मांग करने लगे अब बैंक के करमचारे भी सड़क पर उतर चुके हैं वे भी सरकार के खिलाफ है प्रेदर्शन कर रहे हैं जिस वज़े से दो दिन बैंक की सारी गतिवी दिया बंद रही दरयसल केंदर सरकार की निजी करन की निती के खिलाफ सरकारी बैंक करमई को ने सौमवाल 14 मार्च से दुद्दिव से हड़ताल का आगास किया सत्ता में आने से पहले मोदी जी ने बड़े बड़े वादे किये और अच्छे दिन लाने का कहा लेकिन कितने अच्छे दिन आए ये सब आपके सामने ही है अच्छे भी हम रुप्य ले आए ना तो भी इंदुस्तान के एक एक गिरी बादवी को मुषत में 15-20 लाक रुपय इंभी में जाएंगा इतने रुप्य है निजिकरन का मुद्दा काफी पहले से चल रहा है और वक्त वक्त पर पत्रकार इस मुद्दे का उठाकर जानकारी भी देते रही है सरकार एर इंडिया में अपने हिस्सेदारी बेच रही है इसके इलावा कई सरकारी कंप्रियों में सरकार अपने हिस्सेदारी बेचने की तैयारी में है और अब सरकार ने सरकारी बैंकों का निजिगरन करने का भी फैसला लिया है जिसका मतलब है सरकार सरकारी बैंकों से अपने हिस्सेदारी बेचने की तैयारी में है यही कारण है कि बैंक के करमचारी हरताल पर है और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं कुछ पत्रकारों ने हरताल करे करमचारीं से बात की और उनकी मंचा जानने की कोशिश की सेक्टर बैंक में तो सबसे पहले हम लोग जन कल्यान के लिए सोच रहे हैं कि जो हमारे पास लोग पहुच नहीं मतलब पहुच पाते हैं वह प्राइविट सेक्टर बैंक में नहीं पहुच पाएंगे पहला दूफरा क्या इंप्लोई लोग में जो भाय का भाय है कि अगर आ उसके बाद क्या देश की अर्थवेस्ता अच्छी हुई या खराब हो गई यह तो समझने वाली बात है कहीं कहीं बहुत आगे बड़ी तो फिर आज ये कौन सा जुरत पड़ गई कि आप इसको प्राइविट करने पतूल गया है जो प्रॉफिट मेंकिंग बैंक है उसको आपको सई सलाह नहीं दे रहे हैं इससे देश की अर्थवेस्ता आप दूसरे के हाथ विलिश्यों के हाथ गिर भी रखेंगे यह किसी रुपेश्ट वाल नहीं हुग इस मुद्धे पर अधिक जानकारी सीनिर पत्रकार रविश्क मार्डे अपने शो में दी 2016 में तत्कालिन वित्यमंत्री अरुन जेटली ने दिल्ली में हुए एकनौमिस्ट इंडिया समिट में कहा था कि मुझे नहीं लगता कि जनता और राजनितिक सोच इस पर एकमत है जहां हम बैंकों के निजी करण के बारे में सोच सकते हैं हम जरूर बैंकों को मजबूत कर रहे हैं लेकिन अपनी हिस्सेदारी बेचने की कोई योजना नहीं है जेटली के इस बयान के चार साल बाद इस सिती बदल गई क्या आप जनमत और राजनितिक वर की सोच निजी करण को लेकर एक हो गई है मई 2020 में वितमंत्री निर्मला सितारमन का बयान छपा है कि सरकार एक युक्ती संगत नीती बना रही है जिसके तहट रणनितिक छेत्रों को परिभाशित किया जाएगा और उसमें चार से अधिक सार्विनिक छेत्र की कमपनिया नहीं होंगी पिछले साल Financial Express में नीती आयोग से जुड़ी एक खबर छपी थी कि नीती आयोग ने युको बैंक, बैंक अप महरास्ट्रा, पंजाब एंड सिंध बैंक को बेचने का प्रस्ताव दिया है वित्य राज्यमंत्री अनुराग ठाकूर ने एक्स्प्रेस के सनी वर्मा को दिये एक इंट्रिव्यू में कहा है कि ये निजी करण का सही समय है निजी करण को लेकर राहुल गांदी की ओल से भी एक ट्वीट आया है उन्होंने लिखा केंद्र सरकार लाब का निजी करण और नुकसान का राश्य करण कर रही है सरकारी बैंक मोधी मित्रों को बेचना भारत की वितिय सो रक्षा से खिलवार है महरताल करे बैंक करमचारियों के साथ हूँ बैंक के करमचारी मीडिया पर नजर लगाे बेठी थे कि उनकी बाद चायद मीडिया उठा ही रहा होगा और इस पर कुछ डिबेट भी होगी और चल्चा का विशे भी बनेगा पर केवल कुछ मीडिया चैनलों दोरा ही इस मुद्दे को उठाया गया जी न्यूस के पत्रकर सुदीग चाधरी ने अपने शोड़ी डियाने में इस मुद्दे पर बात की और कुछ जानकारी भी दी देश के लगवग दस लाख बैंक करमचारी हड़ताल पर हैं और इन मेंसे बड़ी संख्या में सरकारी बैंक करमचारी ने हमें लिखा कि वो चाते हैं कि जी न्यूस उनके इस मुद्दे को उठाए उनकी आवाज बने और लगातार सोशल मीडिया पर हमारे इमेल पर और अलग अलग तरीकों से बैंक करमचारी हमें लिख रहे थे कि हमें इस विशे को उठाना चाहिए उनका कहना था कि बाकी देश का मीडिया इस विशे को उठाना ही रहा है हमें लगता है ये मीडिया का करतव्य है कि आज जब हमारे सरकारी बैंकों के लाखों करमचारी अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं सरकों पर हैं तब उनके मन की बात भी हम देश के सामने इमानदारी से रखें हरताल की प्रमुख वजा है सरकारी बैंकों का निजी करण और बैंक यूनियन्स इसके विरोध में उनका कहना है कि सरकारी बैंकों को निजी हाथों में यानि प्राइवेट हाथों में सौपना एक बड़ी गलती होगी और इससे बैंक ग्रहाकों और करमचारियों के हित भी प्रभावित होगी खरताल के मुद्धे पर कुछ जानकारी सिनिर पत्रकार पुने प्रसून बाजपई ने अपने चैनल के मद्यम से दी वे अपने वीडियो में सरकार कैसे सरकारी कंपनीों को बेच रही है इसके बारे में जानकारी दे रहे है हो चली है, PSU लगातार कतार में है, 12 की विक्री इसी एक बरस में होनी है, उसके बाद 100 से ज़्यादा PSU विकने को तयार है, और इन सब के अलावे जो भी छेतर आप सोच सकते हैं, चाहे वो रेलवे का चितर हो, चाहे वो पोर्ट का चितर हो, चाहे वो हुआई अड़ो का चि जो भी छेतर आपके जहन में आएगा, सब कुछ बेचने की तयारी में सरकार आचुकी है, और इसके लिए एक शब्द होता है निजीकर्ण, और इस निजीकर्ण के साथ एक दूसरा शब्द होता है, कि दरसल इसके जरिये भारत की एकनौमी पट्री पर आपाएगी, और इ एक तरफ सरकार जनता को अच्छे दिन का भरोसा दिला रही है, और दूसरी तरफ जनता अपने परिशानियों को लेकर प्रिदर्शन कर रही है, देखते हैं देश किस तरह पांच ट्रिलियन तक पहुंचेगा, पंजाब टोड़े रिपोर्ट